Friend Sociology with Dhruv Dixit channel में आज फिर आपके साथ मैं तकनीक पे चर्चा करूँगा। जी हाँ, टेक्नोलॉजी। अभी मैंने आपसे बात की थी चैट जीपीटी की। चैट जीपीटी शब्द ने तहलका मचा रखा है पूरे वर्ल्ड में, इंडिया नहीं पूरे वर्ल्ड में चैट जीपीटी की तर्ज पे अब कई कंपनियाँ और उतर आई हैं। तकनीक जगत में एक नई हलचल हुई है। माइक्रोसॉफ्ट जो है टेक्नोलॉजी में, कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में माइक्रोसॉफ्ट एक पुरानी कंपनी है जो एक आकर्षक वेब सर्च टूल उपलब्ध करा रही है। जी हाँ, चैट जीपीटी के बाद अब माइक्रोसॉफ्ट आ गई, उधर गूगल भी इस दौड़ में शामिल हो चुका है और बहुत जल्द हो सकता है कि अगले हफ्ते गूगल का एक जो है ना कूल टूल लॉन्च करने की तैयारी में। अब देखिए, आप धीरे धीरे गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है, चैट जीपीटी है, ये लगातार आते जा रहे हैं और लगता है कि सारी दिग्गज कंपनियाँ, टेक्नोलॉजी की जितनी भी दिग्गज कंपनियाँ वर्ल्ड की, सब अपने सर्च इंजन देती जा रही हैं। माइक्रोसॉफ्ट ने तो अभी मंगलवार को ऐलान किया है कि वह अरसे से लंबित अपने एकीकरण को अंजाम देते हुए ओपन एआई के चैट जीपीटी बॉट को भी साथ लाने वाले हैं। उसे उन्होंने एक नाम दिया है चैट जीपीटी बॉट को भी, ये नाम दिया है। गूगल के लिए जोखिमपूर्ण है क्योंकि अपनी एक कंपनी सालों से अपनी एक प्रारूप में चली आ रही है, एक पैटर्न में चली आ रही है गूगल। अब देखिए, धीरे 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 करते धीमी रफ्तार से चलने वाली दो बड़ी तकनीकी कंपनियों के बीच खेल कहाँ ले जाएगा, खेल का अंत क्या होगा, वो ऑनलाइन सर्च का एक बहुत बड़ा जोखिम भरा कदम है। इसके लिए मैंने ये पारमी ओल्सन कह रही हैं। आज पत्रिका समाचार में उन्होंने कहा, पार-, पारमी ओल्सन ने तकनीकी विषय से जुड़े स्तंभकार हैं, we are अल्मानस की लेखिका हैं, ब्लूमबर्ग में उन्होंने बात की है। वो कह रहे हैं कि तकनीक जो है जोखिम भरा कदम है। दोनों कंपनियाँ आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी प्रणाली का इस्तेमाल कर रही हैं, एआई का, जिसे सार्वजनिक इंटरनेट पर अरबों शब्दों के बारे में प्रशिक्षित किया गया। ये कंपनियाँ जो जानकारियाँ दे रही हैं गलत और कुछ तथ्यपूर्ण भी जानकारियाँ हैं, लेकिन गलत और पक्षपातपूर्ण जानकारियाँ भी हैं। गूगल अपने वेब प्रशासकों को, जो कि बहुत महत्वपूर्ण पलटवार के लिए उक-, उकसाता है, उनको जो उसके प्रकाशक हैं, वेब प्रकाशक, वेब पब्लिशर्स को उकसाता है, पलटवार करने के लिए जोखिम ले रहा है। चैटबॉट दक्षता को लेकर गूगल पर पहले भी सवाल उठ चुके हैं, जब वार्ड द्वारा एक गलत उदाहरण दिए जाने के कारण उस कंपनी के शेयर में आठ परसेंट की गिरावट आ चुकी है।
पिछले साल ही नवंबर में लागू हुआ था, चैट जीपीटी की स्थापना हुई थी, शुरुआत हुई थी, लॉन्च हुआ था। उसके त्वरित जवाब देने के लिए सराहना तो मिल रही है, उसको कहा जा रहा बहुत बढ़िया है, लेकिन चिंता यह है कि वो तथ्य कितने समझ पाता है। अभी हमारे पास ऐसे आंकड़े नहीं है कि चैट जीपीटी ने कितनी बार गलत जानकारियाँ दी हमको, ये अभी आंकड़े नहीं हैं, क्योंकि ओपन एआई से में जो उपलब्ध आंकड़े हैं वो अभी ये प्रस्तुत नहीं हो रहे। सिर्फ इतना बता रहे हैं टूल को नियमित अपडेट करके हम बेहतर करेंगे, बेहतर कर रहे हैं। टूल को अपडेट करने की बात कर रहे हैं और आप देखिए जितनी बार भी इस्तेमाल किया गया है चैट जीपीटी, बताया गया उसमें पाँच से दस प्रतिशत गलतियां हो रही हैं। यूज़र को सतर्क रहना पड़ रहा है। इतना ही नहीं, बहुत सी चीज़ें राजनीतिक बयानबाजी, स्टंट, हेट स्पीच, इस सब के बाद यूज़र कहीं ना कहीं पता लगा लेता है, सोशल इंजीनियरिंग की चतुराई का सहारा लेके वो बात करता है। चैट जीपीटी वास्तव में क्या है, एक टूल है। अभी यूक्रेन युद्ध के समय, यूक्रेन रशिया युद्ध में, यूक्रेन में जो नागरिक मारे जा रहे हैं उनके सम पे जानकारी देते हुए उसने बताया, रूसी समर्थक शब्दों का इस्तेमाल किया था और कोई स्पष्टीकरण नहीं दिया था। तो ये लग रहा है कि झलक में गूगल नई तकनीक को लेके किस तरह से निडर होता, ये सोचनी बात है। माइक्रोसॉफ्ट ने नए विंग से जो उदाहरण पोस्ट किए हैं उससे लगता है चैटबॉट के जवाब पेज के हाशिए में डाल दिए जाएंगे, ना आमने ना ही बीच में, जहां सामान्यतः सच के परिणाम रहते हैं। धीरे धीरे गूगल का वार्ड पेज भी आ रहा है, माइक्रोसॉफ्ट भी आ गया, चैट जीपीटी भी आ गया, और भी कंपनियां आ रही हैं। तो कंपनियों की जो एआई प्रयोगशाला है वो डीप माइंड में काम कर रही है और धीरे धीरे आप देखेंगे कि इसके अंतर्गत बहुत सी, अभी इसमें स्पष्टीकरण नहीं, सब कह रहे हैं हम इसमें सुधार कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं, लेकिन जानकारियां हमको गलत भी मिल रही हैं, जिससे आपके रिजल्ट भी गलत हो सकते हैं, आपके रिजल्ट भी प्रभावित हो सकते हैं। अभी मॉडल में कितना होगा गलत उत्तरों की समस्या का हल माइक्रोसॉफ्ट और गूगल दोनों के लिए चुनौती है, चैट जीपीटी के लिए भी, माइक्रोसॉफ्ट और गूगल के लिए भी, क्योंकि आगामी <clears throat> आने वाले दिनों में हम स्वचालित, जैसे आप देखें ना कि कहा था कि स्वचालित कार है, लेकिन स्वचालित कार टेक्नोलॉजी पिछले छः सात साल से चल रही है, अभी उतनी सक्सेस नहीं हुई है। ठीक इसी तरह से माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, चैट जीपीटी ने जो ऑनलाइन एआई की जो सुविधा दी है वो कहीं ना कहीं हमको दिग्गजों की दौड़ में दुनिया को अस्त व्यस्त कर रही है। आने वाला समय जो है, सभी कंपनियां अपने आप को स्थापित करने के लिए एक से एक जोखिम उठा रही हैं, लेकिन जनमानस पे उसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये सोच नहीं सकते। गूगल कहता है हमारे पास तकनीक पहले से 2011 में हमने इसकी बात की थी, पर तकनीक को उससे दूर रखा था, और क्योंकि अगर हम उस बार लॉन्च करते तो हमारा डेढ़ सौ अरब डॉलर का व्यापार भी प्रभावित हो सकता था।
और देखिए, पूरा समाज जो है तकनीकी जगत आज अस्त व्यस्त हो गया इसके कारण। अभी हम कुछ करना ही नहीं चाहते। अब ये हालात हो रहे हैं कि हमको कॉलेज से छुट्टी लेना है, एप्लीकेशन लिखना है, तो मैं उसमें चैट जीपीटी में डाल देता हूँ, वो मेरी एप्लीकेशन तैयार करके दे देता है। मेरे को कैसे अरेंजमेंट करना है, क्या काम करना है, सब चैट जीपीटी करता है। मैं इंजीनियर के पास नहीं जा रहा, चैट जीपीटी से बता देता हूँ मेरे को दो स्टोरी का मकान बनाना है, इतने कमरे हैं, इतना स्क्वायर फीट में, वो बना कर दे देता है। मेरे को डिज़ाइन करना है, बच्चे अपने क्वेश्चन होमवर्क भी चैट जीपीटी से करा रहे हैं। तो धीरे धीरे ये आपको आत्मनिर्भर की जगह किसी पे डिपेंडेंट बना रहा है। आप चैट जीपीटी या कंपनियों पे सॉफ्टवेयर हो चाहे गूगल हो, इन सभी के जो एआई आर्टिफिशियल कृत्रिम बुद्धिमत्ता की बात की जा रही है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता से आधारित जो आपका है सॉफ्टवेयर बन रहे हैं, उस पर हम अधिक से अधिक डिपेंड होते जा रहे हैं, उस पर हम आश्रित होते जा रहे हैं। आने वाले दिन में कहाँ पहुँचेंगे, क्या होंगे, कंपनियों की प्रतिस्पर्धा, कंपनियाँ तो प्रतिस्पर्धा में उतर चुकी हैं, कंपटीशन में आ चुकी हैं, लेकिन तकनीकी जगत का नया केंद्र बिंदु क्या अस्त व्यस्तता लाएगा, समाज को कैसे डेवलप करेगा, समाज को किस तरह से परिवर्तित करेगा, व्यक्ति का क्या हिसाब होगा, व्यक्ति अपने सोचने समझने की सारी क्षमताएँ खोता जा रहा है। और ये एक खतरनाक इंडिकेशन है जो कहीं ना कहीं आपको, जो कहीं ना कहीं हमको प्रभावित करेगा। इसलिए दो दिग्गजों की दौड़ में अब माइक्रोसॉफ्ट और गूगल भी आ चुके हैं, इनकी दौड़ में तकनीक की दुनिया जो अस्त व्यस्त होने वाली है आने वाले दिनों में, उस पर फिर मैं आपको चर्चा करूंगा, आगे जानकारी दूंगा। आज के लिए इतना ही।